बरतमान समय में धरखन के मुख्य मंत्री मानन ये हमांत सोरेंजी के आवाज में एक ओडियो सर्वे के माध्यम से नियोजन निती को लेकर करके सर्वे किया जा रहा है जिसमें दो विकल्प दिया गया है मात्र दो विकल्प दिया गया है और हम का और उसमें पहला विकल्प य है कि जो नियोजननीती हाई कोट से रग कर दिया गया है क्या उसे सुप्रिम कोट ले जाएं और दूसरा विकल्प यह है कि जब तक 1932 अधारित नियोजननीती नौई निसुची में सामिल नहीं होता है तब तक दूहजार पहले से नियोजननीती के अधार पे परिच्छा लें बहुत अच्छी बात है परिच्छा भी होना चाहिए हम लोग परिच्छा रोज चिलाने भी परिच्छा हो परिच्छा हो परिच्छा हो परिच्छा हो हम लोग परिच्छा के बीना पागल हो गए हैं और यह कर दिया था कि जो है कि नियोजन निती समय असमेदानी था कि इसमें आर्टीकल 14 और 16 वाईलेशन यह जो है कि यह नहीं चल सकता है उसके बावजूद तीन साल हमारा समय को बरबात कर दिया गया और जहरकन के भोले भाले जनता का लगभग लगभग चार से पांच करोड रुपिया अपने दिल्ली के दोस्तों को सुप्रीम कोट से बुला करके हाई कोट में पैसा बरबात कि संबधानिक यह तो हो ही नहीं सकता है और जो दूसरा विकल्फ है जो हुआने कहा हैं कि 2016 से पहले कनियोजनेती सर्माना चाहिए ये मुख्यमंत्री महोदए को 2016 के पहले का नियोजन निती का बात करने को लिए करके 2016 का नियोजन निती यह है कि 50% सीट जार खंडियों के लिए और 50% सीट गायर जार खंडियों के लिए सिर्फ जो है कि घर जहरखंडी के नाते आपको फुल फेसिलिटी मिलेगा सर माना चाहिए मुझ्य मंत्री को ऐसा और वो भी एक सर्वे का हम लोग पचधर है सर्वे कीजिए लेकिन ऐसा एक अपने ही अधिन जो इसका सुचना जंग संपर्ग विभाग जर्खन सरकार अपना घर का इंटू-पिंटू-चिंटू के इसारे से सर्वे कराया जा रहा है जोर टाइप के गोपनिय तरीके से सर्वे कराया जा रहा है अगर सर्वेई कराना है तो आप जो है कि इंडिपेंडेंट बोडी से कराइए आप सोतंत्र बोडी से कराइए जिस परकार निर्वाचन आयोगने चुनाव कराता है वो किसी के अधिनी वैसा कोई सम्मेधानिक संस्ता से सर्वेई कराइए हम लग सुईकार करते हैं और अगर जो आप सर्वेई करा रहे हैं चोर टाइप का आपका रिजल्ट हम आज दावे के साथ का सकते हैं कि आपका रिजल्ट पहले से ताय है कि आप आने वाले दिनों में ओपेन फोर ओल इंडिया करने वाले हैं इसलिए आप जो है कि चोर टाइप का गोपनिये तरीके से अब सर सब्सक्राइब करें अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले